जोशिमत महिला मंगल दल ने नीवर्टमान BKTC पर अपने चहेतों को बैक डोर से नियुक्ति देने के आरोप लगाए और मुख्या मंत्री से अविलम इन सभी नियुक्तियों को निरस्ट करते हुए दोशियों के खिलाफ कारवाई करने की मांगी महिलाओं के अनुसार काई दर्जन जोशिमत नगर की बिरोजगार महिला पुरुशों ने तालों से BKTC मेरोजगार हेतों आवेदन दिया लेकिन उन सभी आवेदनों को दरकिनार कर ये नियुक्तिया दी गई जिसकी जाच होने आवश्यक है मन्दीर समीती में अभी जो 20-25 लोगों की यहां पे अवेदन दिया हुई है तो उसके खिलाफ यहां की समस्त महला मंगल जोशिमत का पूरा जो छेतर है वो सब आकरोस में है कि ये नियुक्तिया कैसे हुई है क्या जोशिमत में बेरोजकार लोग नहीं रहते हैं यहां पे भी बहुत जादा रोजकार की जरुवत है और हमारी यहां पे मातर सकती जो कि भूत ही मजबूर है उनके घर में एक एक टाइम का खाने के लिए भी इतनी दिक्कत होती है उन लोगों ने भी वहां पे अपनी अप्लिकेशन लगाई थी तो किस कारण से उन लोगों का नहीं हुआ जब की वह जरुवत मन्द थे और यह सरासर जोशिमत की हीद की बात है जो कि इस तरह का इस तरह की अवेद न्यूक्याứng falling है कि क्यों कि है यह सरासर यहां पे सरासर यहां पे गलत हुआ मन्से दिव तुरिस्तानम में और हम लोग यहां की जो सिमट की समस्थ जनता हमारी समस्थ महला मंगल दल इसके खिलाब आज अब एशडियन साहब को यहां पे घ्यापन दिया है और इसमें हम सराव सरकार रहोई चाहते हैं कि यह न्यूक्तिया कैसे हुई है और इसके लिए हम इसमें वही तहसीलदार का कहना है कि इस मामले की जानकारी जिला अधिकारी को लिखी जा रही है और कहा कि होने वाले कारवाई से महिला मंगल दल को अवगत करा जाएगा बतादें की प्रदेश सरकार ने अक्टूबर महा में चारधाम देव स्थानम बोर्ड बनाने की कवायत शुरू कर दी थी जिसके बाद दिसंबर जनवरी में इस बोर्ड का विद्वत गठन कर बदरिनात, केदारनात, यमनोतरी, गंगोतरी समेथ 51 मंदिरों को इस बोर्ड में शामिल करते हुए वर्तमान गड़वाल कमिशनर को इसका CEO नियुक्त किया था आरोफे की लगबग 20 पदों पर नियुक्तियां हुई हैं उन्हें नौकरियां तो जनवरी और फरवरी में दी गई लेकिन उनके नियुक्तियों का आदेश नवंबर और दिसंबर में दिखाया गया इन सभी बैक डोर से नियुक्त हुए लोगों का वेतन तक जारी नहीं हो सका पंजाब के सिरी टीवी के लिए जोशी मट से पूरन सिंग के रिपोर्ट